कैसे क्विक डिसीजन लो, स्मार्ट डिसीजन लो, इफेक्टिव डिसीजन लो, अपने टाइम को भी बचाओ, एनर्जी को भी बचाओ और जिंदगी को बेहतर बनाओ। हेलो एवरीवन, मैं हूं dimple anand और इस चैनल का मकसद है कि आप अपने जीवन को मेरे साथ मिलकर के बेहतर बनाएं। तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा क्योंकि इसी तरीके की और लाइफ इंप्रूवमेंट की वीडियोस मैं आपके साथ शेयर करती हूँ और वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा ताकि ऐसी ही वीडियो आपको और मिलती रहे। तो आठ पॉइंट्स हैं मेरे जिनकी मदद से मैंने आज सुबह सुबह जब मैं अलमारी मैंने खोली तो उसके अंदर जो नज़ारा था, ऑफकोर्स जैसे मोस्टली घरों में नज़ारा होते हैं अलमारी का, काफी कुछ वैसे ही वो कुछ मेसी मेसी सब कुछ मिला जुला सा उस अलमारी में था। तो अब इतने सारे काम थे करने को और मैं इसी उधेड़ बुन में मेरे सर में वो घबराहट वाली फीलिंग होने लगी थी, दिल में और सर में भी एक बर्डन सा लगने लगा था कि कैसे करूंगी, क्या करूंगी और इतना सारा काम पड़ा है, कैसे करूं, मतलब इतने काम को कैसे मैनेज किया जा सकता है, ह्यूमनली पॉसिबल है भी या नहीं। तो मैंने कैसे उस काम को शुरुआत की, कैसे उसको फटाफट से खत्म भी कर लिया, सोचा भी नहीं था फिर भी इतनी जल्दी क्विकली कंप्लीट भी हो गया। तो मैंने सोचा क्यों ना मैं अपनी टिप्स आप लोगों के साथ शेयर करूं। मुझे कमेंट में बताइएगा कि जरूर कि ये टिप्स आपको कैसी लगी, क्योंकि पहली जो टिप है वो टिप है टेन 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 का रूल। यानी कि अगर आपको कोई डिसीजन लेना है और आप चिंता में हो, सोच में हो या क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए, तो पहला रूल है कि अगर मैं इस ऐसा सोचती हूँ, ऐसा करती हूँ, तो अगले दस मिनट में इसका मेरे ऊपर क्या प्रभाव पड़ेगा, या फिर अगले दस महीनों में मेरे पास मेरे ऊपर इस डिसीजन का क्या असर पड़ेगा, या फिर अगले दस साल तक मेरे ऊपर क्या डिसीजन पड़ेगा अगर मैंने ऐसा सोचा। एग्जाम्पल के तौर पर अगर आप कोई ड्रेस खरीदने का सोच रहे हो तो आप सोच सकते हो कि अगले दस मिनट के लिए या फिर अगले दस महीने के लिए अगर मैं ये ड्रेस खरीदती हूँ, या कोई अप्लायंस आप खरीदना चाहते हो, लैपटॉप खरीदना चाहते हो, कोई चीज घर के लिए खरीदना चाहते हो, तो अगर मैं ये चीज खरीदती हूँ तो मेरे फाइनेंसेस पर, यानी कि मेरी सेविंग पर, मेरे पैसों पर, या मेरी खुशी में, मेरी जो मेरे मुझे जो चीजें चाहिए अपने आप को बेहतर बनाने के लिए, तो उसके ऊपर क्या असर पड़ेगा और क्या यही डिसीजन अगले आने वाले दस सालों में क्या मेरी सेविंग्स को कम कर देगा, या अगर अगले दस सालों में मैंने सोचा हुआ है कि मुझे घर खरीदना है या गाड़ी खरीदनी है या कोई ऐसा इन्वेस्टमेंट मैं लंबे तौर पर अपने बच्चों की एजुकेशन के लिए या कुछ इस तरीके से अपने बिजनेस को बढ़ाने के लिए करना चाहती हूँ, तो क्या ये जो खर्चा मैं अभी करने वाली हूँ, जो काम मैं अभी जो चीज मैं खरीदने वाली हूँ, तो क्या मुझे क्या मैं अभी दस मिनट का खुशी सोचूं कि मुझे इसको खरीद करके अपनी पड़ोसन को दिखा करके खुशी मिलेगी, या फिर दस महीनों तक मैं इसको पहन सकूंगी और मुझे अच्छा फील होगा और मेरे को इसकी जरूरत है, या फिर अगले दस सालों तक शायद मुझे इसकी अभी जरूरत नहीं है और मैं इसको अभी ना खरीदूं और दस महीनों अगले दस सालों के लिए शायद ये पैसे मेरी सेविंग्स का हिस्सा बने जो कि मेरे लॉन्ग टर्म जो मेरे प्लान्स हैं उनका हिस्सा बन सकते हैं। तो इस तरीके से कोई भी आपका डिसीजन है, अगर आप ये टेन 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 का रूल अप्लाई करते हो तो काफी हद तक ऐसा हो सकता है कि, और होता है कि आपका वो डिसीजन आप सिर्फ शॉर्ट टर्म की बात को लेकर के नहीं सोचोगे, आप लॉन्ग टर्म का भी इफेक्ट उस डिसीजन का लेकर के चलोगे। दूसरा बहुत ही रिलायबल सोर्स जो है वो है आपका दिल। जब भी ऐसी दुविधा हो कि मैं ऐसा करूं ना करूं, तो अपने दिल की आवाज सुनो। जैसे कि मान लीजिए आपने सोचा कि मुझे फैशन डिजाइनिंग का कोर्स करना है या मुझे कोई कोई इन्वेस्टमेंट लेना है या कुछ नया कोर्स सीखना है, तो हमेशा अपने आप से दिल से जरूर पूछो कि क्या इसी तरीके की, मान लीजिए कि अपना बिजनेस ऑनलाइन खड़ा करने के बारे में कोई कोर्स है या फैशन डिजाइनिंग के बारे में कोई कोर्स है, और अपने आप से पूछिए जरूर कि क्या मैं इसको जस्ट क्योंकि ये कोर्स अवेलेबल है इसलिए कर रही हूँ, या वाकई में मेरा ये इंटरेस्ट है, मैं वाकई में बार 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 इसी दिशा में कदम बढ़ाती हूँ कि मैं अपना काम कर सकूँ या फिर उस फैशन डिजाइनिंग कर सकूँ या अपने लिए कुछ काम कर सकूँ। तो कोई भी, जैसे कि कोई कलर भी आपको चूज करने में कंफ्यूजन आता है कि मैं ब्लैक लूँ या रेड लूँ, तो एक बार गौर कीजिए कि क्या ब्लैक कलर आपका जो प्रोफेशन है, जो आप काम करते हैं, जिस तरीके का आपका लाइफस्टाइल है, जैसी आपकी स्किन टोन है, जैसे आपका इंटरेस्ट है, क्या आप ज्यादातर ब्लैक को ही पहनना पसंद करते हैं या आप रेड को पहनना ज्यादा पसंद करते हैं। तो उस तरीके से सिंपल डिसीजन हो चाहे लॉन्ग टर्म डिसीजन हो, यानी कि मैंने आपको कोर्स यदि करना है तो उसके बारे में भी बता दिया कि लॉन्ग टर्म जो कि दस साल आपको अफेक्ट कर सकता है, और शॉर्ट टर्म यानी कि दस मिनट से दस महीने तक आपको अफेक्ट कर सकता है। तो ये दोनों तरीके से आप अपने दिल की आवाज सुन करके भी डिसीजन ले सकते हैं कि आपको क्या करना चाहिए। तीसरा तरीका है एलिमिनेशन का तरीका, यानी कि आप कट करते जाइए वो सारी ऑप्शंस जो कि आपके जो फाइनल आप चाहते हैं उसकी राह में रुकावट बन रहे हैं, क्योंकि अभी आपको फाइनली पता नहीं है कि आपको क्या चाहिए या एग्जैक्टली आप उस डिसीजन तक पहुंच नहीं पा रहे हो क्योंकि रास्ते में इतनी सारी ऑप्शंस हैं। तो क्या कर सकते हैं, मान लीजिए आपको एक पार्टी में जाना है और आपको शॉपिंग के लिए भी जाना है क्योंकि आपको घर का सामान लाना है, ठीक है। तो अब आपके पास ये दो ऑप्शन है और हो सकता है इसके अलावा भी आपके पास कई सारी ऑप्शन है कि आपको आपको कोई मीटिंग अटेंड करनी है, ठीक, आपको किसी रिलेटिव, बीमार रिलेटिव को हॉस्पिटल लेकर के जाना है, तो फिर आप ऐसे कर सकते हो कि आप एलिमिनेशन के हिसाब से चल सकते हो कि क्या मैं शॉपिंग के लिए जाऊं या मैं पार्टी में जाऊं। ओके, आपने पार्टी में जाना कैंसिल कर दिया कि आपको शॉपिंग ज्यादा जरूरी है। तो अब आप सोच सकते हो क्या मैं मीटिंग is more important और शॉपिंग is more important. तो शायद मीटिंग अगर ज्यादा जरूरी है, अर्जेंट है, तो आप शॉपिंग को पोस्टपोन कर सकते हो। अब आप मीटिंग और एक बीमार रिलेटिव जिसको आपको हॉस्पिटल लेने लेके जाना है, तो अब आप सोच सकते हो कि क्या मैं हॉस्पिटल लेकर के जाऊं या फिर मैं मीटिंग अटेंड करूं। तो यहाँ पर भी हो सकता है कुछ केसेस में आपसे सोचें कि जो हॉस्पिटल लेके जाना है वो घर का कोई और सदस्य भी ले जा सकता है शायद, और ये भी हो सकता है कि आप मीटिंग को सोचो कि मीटिंग शायद मैं बाद में भी कर सकती हूँ, अभी जो आपके घर के मेंबर की हेल्थ है वो ज्यादा जरूरी है। इस तरीके से जब आप एक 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 अपनी ऑप्शंस को कम करते जाएंगे तो फिर आप अपने फाइनल डिसीजन पर आसानी से पहुंच जाएंगे। एक आसान तरीका और है ऐसा करने का कि दिमाग पर इतना बोझा क्यों डालना। दिमाग माना कि कंप्यूटर है, प्रोसेस करता है इंफॉर्मेशन, लेकिन इतनी सारी इंफॉर्मेशन दिमाग पर डालने के बजाय अगर आप कागज पेन लेकर के उसके ऊपर लिख लेंगे तो आपके लिए कट करना ज्यादा आसान होगा और डिसीजन पर आप जल्दी पहुंच पाएंगे। चौथा तरीका है कि जो भी आपके पास इंफॉर्मेशन है उसी इंफॉर्मेशन, उसी जानकारी के बेस पर फास्ट और क्विक डिसीजन ले लीजिए। क्योंकि होता क्या है कि मान लीजिए कि आपने सोचा कि मुझे डिनर के अंदर बाहर खाना खाना है, और अब अब आप फोन लेकर के आसपास जितने रेस्टोरेंट हैं, स्विगी, जोमेटो, जितने जितने ऐप्स हैं, सब जगह आप रिव्यू चेक करने लग गए। अब आप रिव्यू चेक करने के चक्कर में आपके घंटों इसी चक्कर में निकल गए कि जो बेस्ट होगा मैं उसी को ही करूंगा या उस उसी को ही ऑर्डर करूंगी। तो अगर आपने पहले से किसी रेस्टोरेंट को ट्राई किया हुआ है, आपने पहले से कोई डिश आपकी पसंदीदा है, तो अगर आपको क्विक डिसीजन लेना है तो आप ऐसा कर सकते हो। आपके पास टाइम कम है, आपको टाइम बचाना है, तो आप ये कर सकते हो कि आपकी जो पसंदीदा कुछ डिशेस हैं और आपने पहले किसी एक या दो रेस्टोरेंट से जहां से ऑर्डर किया हुआ है, तो आप उन्हीं में से किसी एक से ऑर्डर कर सकते हो और इस तरीके से आप अपना टाइम बचाओगे। क्योंकि अगर आपने शुरू के ही कुछ सेकेंड्स में या मिनट्स में ऑर्डर दे दिया या फिर डिसीजन ले लिया तो चांसेस है कि आपका डिसीजन फास्ट होगा और करेक्ट भी होगा। और अगर आपने इससे ज्यादा पंद्रह बीस मिनट, आधे घंटे से ज्यादा टाइम फोन पर लगा लिया रिसर्च करते करते, तो चांस है कि वो डिसीजन आपका डिफर हो जाएगा। आप हो सकता है कि ऑर्डर भी ना करें या ऑर्डर भी गलत चीज कर दें, या फिर कई बार ऐसा भी होता है कि ऑर्डर आपको करना था लेकिन इतना थक गए सर्च करते करते कि अल्टीमेटली घर में खिचड़ी बना करके खिचड़ी खाकर या मैगी खाकर ही आपने काम चला लिया, क्योंकि मेंटली एनर्जी सारी आपकी रिसर्च में ही निकल गई। पांचवा जो तरीका है वो है कि देखिए, बचपन से लेकर के बड़े होने तक ऐसा तो हुआ ही नहीं है कि आपने कोई भी डिसीजन नहीं लिया। जाने अनजाने, चाहे चाहे अनचाहे, आपने decisions लिए हैं। हो सकता है आपके परिवार वाले, आपके माता पिता, आपके रिश्तेदार, फ्रेंड्स, फैमिली, उन लोगों ने कुछ कुछ decisions आपके लिए लिए हो, लेकिन बहुत सारे decisions आपने भी अपने लिए लिए होंगे। तो जब आपको जल्दी, स्मार्टली, फास्ट डिसीजन लेना हो तो आपके लिए एक तरीका ये भी है कि आप अपने पहले के जो एक्सपीरियंस है, वो जो आपने अलमारी अपने दिमाग में पुराने एक्सपीरियंसेस की, पुराने decisions की भरी पड़ी है, उस अलमारी को खोल करके उनसे भी आप कोई ना कोई सबक ले करके और तब डिसीजन ले सकते हैं। करो करेंगे कैसे आप इसको? जैसे कि मान लीजिए आपके किसी फ्रेंड ने आपको पार्टी के लिए बुलाया, ठीक है, या आपको बोला कि चलो आओ साथ चाय पीते हैं या फिर शॉपिंग के लिए चलते हैं, और आपके पास अभी घर में आपको बेटे का होमवर्क कराना है या फिर घर का कोई काम पड़ा है या ऑफिस का कोई कोई प्रोजेक्ट करना है आपको, कोई काम आपके पास पहले से कोई काम है जो कि आप उबाऊ हो सकता है, बोर हो सकता है, लेकिन कर रहे हो या करना है आपको, तो अगले दस मिनट का आप सोचो कि हाँ एंटरटेनमेंट के लिए आप सोच सकते हो कि हाँ फ्रेंड के साथ शॉपिंग जाना या घूमने फिरने जाना एक इंटरेस्टिंग आइडिया हो सकता है। लेकिन आप अपने पुराने एक्सपीरियंस से ये भी समझ सकते हो कि अगर आप शॉपिंग के लिए चले गए तो क्या जो काम आपका अभी जो जरूरी काम है या जो करना ही है, आपको बोरिंग लग रहा है लेकिन करना ही है, करना ही पड़ेगा, आपके सिवा कोई और नहीं करेगा, तो उसको करने से क्या आपकी लाइफ ज्यादा बेहतर होगी या फिर घूमने जाने से क्या आपको ज्यादा रिलैक्सेशन हो जाएगा, जिससे कि आप आकर के बाद में जो काम करना है उसके लिए आपके पास टाइम बचेगा, एनर्जी बचेगी, आप उस काम को कर भी पाएंगे। तो ये डिसीजन आपको इमीडिएटली लेना होगा और उसी बेसिस पर बेशक से जो काम उबाऊ लग रहा है, लेकिन हो सकता है कि आप अपने पास्ट एक्सपीरियंस के बेसिस पर कि आपके लिए क्या सही रहा था उस समय, आप अभी के लिए भी डिसाइड कर सकते हो कि अभी के लिए क्या आपके लिए बेहतर रहेगा और आपको ज्यादा खुशी देगा।
छठा तरीका है कि कई बार क्या होता है, इतने सारे डिसीजन लेने होते हैं पूरे दिन में और हम इतने कैपेबल नहीं होते या फिर सही डिसीजन नहीं ले सकते क्योंकि हमें हमारे पास पूरा इंफॉर्मेशन ही नहीं होता, हमें पूरी जानकारी भी नहीं होती। तो ऐसे में सही रहता है कि जिसने पहले से उस तरीके का डिसीजन लिया हुआ हो, आप उसके ऊपर विश्वास करके उससे पूछ लें, किसी एक्सपर्ट से पूछ लें कि उसकी क्या राय है, या अपने किसी फ्रेंड से, अपने साथी से, अपने कलीग से, अपने पड़ोसी से, उनकी भी आप राय ले सकते हो अगर आपको लगता है कि उन्होंने आपसे पहले उस उन्होंने भी सिमिलर तरीके के उस तरीके के डिसीजन लिए होंगे और वो आपको कोई एक्सपर्ट डिसीजन दे सकते हैं। साथ ही साथ किसी स्पेशलाइज्ड पर्सन से, किसी जो जो एक्सपर्ट्स होते हैं, आप उनकी सलाह भी ले सकते हो। पेड सलाह भी होती है, मेंटोर्स होते हैं, कोचेस होते हैं, ट्रेनर्स होते हैं, उन लोगों की सलाह भी ले सकते हो और आप अपने फ्रेंड सर्कल्स में भी सलाह ले सकते हो। तो जैसे कि फॉर एग्जांपल आपको कोई अपनी ड्रेस खरीदनी है, डिपेंड करता है देखिए कितना सीरियस है वो डिसीजन आपके लिए, इस पे डिपेंड करता है कि सलाह आप किससे लोगे। जैसे कि डिसीजन आउटसोर्स करने का मतलब कि आपको अपने सिर दर्द का इलाज कराना है। अभी यदि सिरदर्द एक दिन ही, मान लीजिए आपका व्रत था, एक ही एक ही दिन की वजह से हुआ है या कभी कभार वाला है, तो शायद आप अपनी फ्रेंड से या मम्मी से या किसी बड़े से पूछ करके या पड़ोसी से पूछ करके दवा ले सकते हो या फिर उसकी रिकमेंडेशन पे घरेलू नुस्खा कर सकते हो, ठीक है। लेकिन अगर आपको क्रोनिक हेडेक हो रहा है यानी बार बार सिर दर्द हो रहा है, तो जरूरी हो जाता है कि आप किसी एक्सपर्ट डॉक्टर के पास ही जाकर के सलाह लो और उसी से उसी की गाइडेंस में दवाई लो, बजाय किसी भी किसी भी नीम हकीम की दवाई लेने के या किसी की भी जिसको जो एक्सपर्टीज नहीं है उन लोगों की राय मानने के। सातवीं और मोस्ट इम्पॉर्टेंट बात जो है, देखिए जब आपने कोई चॉइस, आपने कोई कुछ चूज कर लिया है, आपने कोई चॉइस बना लिया अपने, आपने कुछ सोच लिया है कि आपको कुछ करना है, आपने कोई डिसीजन ले लिया है, तो आप उसके ऊपर स्टिक रहिए, उसके ऊपर ज्यादा सोच विचार की जरूरत नहीं है एक चीज के ऊपर, क्योंकि क्या होता है कि कुछ भी राइट और रॉन्ग डिसीजन नहीं होता, डिसीजन डिसीजन होता है उस समय के सर्कमस्टेंसेस, उस समय की परिस्थिति के हिसाब से जो आपके सामने आता है, जो आपकी रिक्वायरमेंट होती है, जो आपकी जरूरत, नीड, डिजायर होती है, उसके हिसाब से और आपके आसपास वालों के भी हिसाब से आप अपना डिसीजन लेते हो कि क्या सही उस समय के लिए है या क्या गलत उस समय के लिए है। ये आप सोचते रहोगे कि सोचते ही रहोगे बार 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 एक ही चीज के बारे में, तो फिर अक्सर डिसीजन डिले हो जाते हैं, टाइम खराब होता है और एनर्जी बहुत खराब होती है, क्योंकि सोचने में भी में ही इतना टाइम जाया हो जाता है कि आप कुछ सही डिसीजन ना गलत डिसीजन यानी कि डिसीजन ही नहीं ले पाते हो। तो टाइम खराब ना करें, जो डिसीजन एक बार ले लिया है उसके ऊपर स्टिक रहें और उसी के बारे में आगे बढ़ते जाइए। धीरे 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 आपको क्विक decisions लेने की आदत भी बनेगी। और ऑफ कोर्स जब आपने आज एक बारे में डिसीजन लिया, ये जिंदगी का आखिरी डिसीजन तो है नहीं, जब अगली बार डिसीजन लेंगे तो बेशक से ये डिसीजन गलत हो सही हो, आप अगली बार डेफिनेटली अगली बार इससे कुछ सीख करके कुछ अच्छा और बेहतर ही विकल्प चुनेंगे। अब आठवां जो पॉइंट है वो पॉइंट उन लोगों के लिए खासकर है जो कि अब पूरी वीडियो खत्म होने पर भी उनको लग रहा है कि हाँ ये सब ठीक था, लेकिन फिर भी अभी भी मैं तो किसी नतीजे पर पहुंच ही नहीं पा रही, मैं तो डिसीजन ले नहीं पा रही, मैं समझ नहीं पा रही कि ये करूं वो करूं क्या करूं। तो ऐसे के अंदर आप किस्मत के हवाले छोड़ सकते हैं अपने डिसीजन। किस्मत के हवाले भी आप जस्ट ऐसे ही नहीं छोड़ सकते कि हाँ जो होगा देखा जाएगा। हाँ ये भी एक तरीका हो सकता है, क्योंकि गीता के अंदर, श्रीमद् भागवत गीता के अंदर श्री कृष्ण कहते हैं कि inaction is also an action, यानी कि कर्म ना करना भी एक कर्म ही है, मतलब कि नहीं काम करे तो वो भी एक काम ही है। इन डिसीजन भी डिसीजन ही है कि आप सोचते हो कि मुझे कुछ नहीं करना तो वो भी आपकी आपका एक डिसीजन ही है कि ठीक है मुझे कुछ नहीं सोचना, कोई डिसीजन नहीं लेना। लेकिन इसमें आप एक काम कर सकते हो, अगर आपने शोले मूवी देखी हो या आपको वो जो बचपन में याद है वो सिक्का लेते थे हेड टेल और उसको उछालते थे, तो आप वो भी फ्लिप the coin भी कर सकते हो। आप कॉइन यानी सिक्का उछाल करके हेड टेल के तरीके से भी आप डिसीजन ले सकते हो कि हेड आया तो ये करूंगी और टेल आया तो ये करूंगी। तो मुझे बताइएगा जरूर कि ये जो आठ तरीके मैंने बताए आपका फेवरेट कौन सा है, आप कौन सा तरीका अपनाते हैं, और नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर लिख के बताइएगा, ठीक है। और thank you so much. Video को लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और इस वीडियो को उन सभी महिलाओं के साथ जरूर शेयर कीजिएगा जो अपने जीवन को बेहतर बनाना चाहती हैं। Thank you so much, God bless you. मिलते हैं अगले वीडियो में।